Good morning friends, currency pre market analysis पे आप सभी का स्वागत है। आज है fifteenth of November 2023 Wednesday and I am your host Ashish Barua. कल इंडियन मार्केट का जो इवनिंग था उस टाइम पे यूएस सीपीआई डेटा आया, जो डेटा बहुत ही बढ़िया आया, जिसके कारण DOLLARINDEX में एक तोड़फोड़ डाउनवर्ड मूवमेंट हमने देखा है। तो आइए पहले चार्ट में देखते हैं। ये हो गया आपका DOLLARINDEX का चार्ट। DOLLARINDEX अभी है आपका 104.16। ये इमीडिएटली जो सपोर्ट जोन है आपका 104.25 से 104.50 का, 50-60 का, उस पे जस्ट लोअर एंड पे आके बैठे हुए हैं एंड यहाँ पे एक 200 पीरियड मूविंग एवरेज का लाइन भी है। सो, यहाँ पे हमें देखना है क्या फॉलो थ्रू मिलता है। कल का जो कैंडल है उसके लो के नीचे फॉलो थ्रू मिलता है या थोड़ा सा कंसोलिडेट करते हैं या थोड़ा सा बाउंस बैक करने का प्रयास करते हैं। ये हो गया फर्स्ट। सेकंड, अगर इसको फॉलो थ्रू करते हैं तो इमीडिएट उसके बाद वाला जो हमारा सपोर्ट लेवल होगा वो होगा 103 से 103.40 लेवल्स। ये सिनेरियोज है यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग के बाद, मीन्स अच्छा खासा सेल ऑफ होने के बाद। एंड यूएस टेन ईयर ट्रेजरी को अगर हम देखेंगे अभी है 4.445। सो यहाँ पे अब देखोगे कल हम जब प्री मार्केट एनालिसिस कर रहे थे वहां पे हमारा ये centre band is expected to be the next immediate resistance level, जहां पे हम देखना चाहते थे कि इसके यहाँ पे क्या नेगेटिव कैंडल बनते हैं। और उसके बाद हमारा टारगेट था इसका स्विंग लो को देखने का। तो स्विंग लो को आने के बाद हम ये मीन्स देखने की कोशिश करेंगे कि प्राइस एक्शन कैसे बिहेव करते हैं, लेकिन ये तो तोड़ के नीचे की तरफ आ चुका है। अभी what next, what next में हमारा पहला है कि नेक्स्ट मेजर सपोर्ट जो होना चाहिए वो है आपका 4.25 4.28 के बीच, पहला। दूसरा वाला, अभी इस डायरेक्शन में आने के लिए कल का जो लो है उसके लो के नीचे फॉलो थ्रू चाहिए। सो, आज ड्यूरिंग the day हमें ये देखना है कि इसके लो के नीचे फॉलो थ्रू दे रहा है या शार्प बाउंस बैक करता है, क्योंकि अभी भी फेड अपनी तरफ से बोला नहीं है कि यस हमने अचीव कर लिया जो हमें अचीव करना था। सो हेंसफोर्थ या तीन महीने के बाद या छह महीने के बाद हम रेट कट करने वाले हैं, अभी भी कुछ दिया नहीं है। Suddenly some Fed governors will come and give some certain hawkish type of comment just to means keep the market within the range. So इसीलिए हमें थोड़ा सा देखना है कि फॉलो थ्रू हो रहा है प्राइस के हिसाब से या बाउंस बैक करता है। जैसे यहाँ पे देखिए ये जो आपका थर्ड नवंबर का मूवमेंट था उसके बाद फॉलो थ्रू नहीं था। उसके बाद आप देखोगे एट्थ नवंबर उसके नीचे भी फॉलो थ्रू नहीं था। यहाँ पे आप देखोगे ये जो फर्स्ट नवंबर है उसके लो के नीचे फॉलो थ्रू था, यानी फर्दर कंटिन्यूएशन था। यहाँ पे क्या आज के दिन कंटिन्यूएशन करते हैं ये हमें देखना पड़ेगा। सो, ये हो गया DOLLARINDEX। DOLLARINDEX में वंस अगेन ये एक आपका 200 पीरियड मूविंग एवरेज के वहीं पे आके क्लोज दिया है। क्या अभी इसके लो के नीचे फॉलो थ्रू देते हैं या नहीं? Because this is going to determine the all the currency pairs. अभी आते हैं डॉलर रुपी। डॉलर रुपी का मैं एक सेपरेट स्पेशल वीडियो जस्ट बना के अभी थोड़ी देर में रिलीज करने वाला हूं। क्या करना चाहिए गैप अप गैप डाउन के ऊपर, गैप अप गैप डाउन उसमें हमें क्या मीन्स किस टाइप का डिसीजंस लेना है उसके ऊपर एक स्ट्रेटेजी में डिस्कस करने वाला हूं। जस्ट नेक्स्ट इमीडिएटली एक वीडियो आएगा। तो अभी क्या हो रहा है, इनविजिबल हैंड्स एक रेंज में रुका हुआ है जहां पे आपका 83 30 35 के ऊपर रुपी को जाने नहीं दे रहा था और वहीं पे जाने से सेल कर रहा था। एक खतरनाक कंसोलिडेशन था। और नीचे की तरफ हमारा जो सपोर्ट लेवल है वो है आपका 82 80 से 83.00। अभी का ओपनिंग जो है मीन्स टेंटेटिव 83 के आसपास ओपनिंग होना चाहिए। So what next, what next में अभी सोचने के लिए पहले प्रीवियस इतने नहीं, seventh July, fifth, six, seventh, seventh July onwards rupee dollar rupee कैसे बिहेव कर रहा था, ऊपर में तो सेलिंग था ही, नीचे की तरफ जैसे ही आता था आपका 83 20, 82 20, 82 80 से 83.00 वहां पे इनविजिबल हैंड्स अगेन बाईबैक करता था। बाईबैक करके दोबारा डॉलर रुपी को 83 20, 83 25 के तरफ बार बार जितना भी बार देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, बार बार वो बाईबैक करके ऊपर लेके जाता था। क्या आज ओपनिंग के बाद सिमिलर बाईबैक हम देखेंगे या नहीं? That is going to determine the next course of action as far as the dollar rupee is concerned. So हमें आज इनविजिबल हैंड्स के एक्शन देखना है क्या ये लोअर लेवल पे मींस ओपनिंग के बाद लोअर लेवल पे ये बाईबैक करके दोबारा 83 20 25 के तरफ लेके जाते हैं या छोड़ देते हैं डॉलर रुपी को अप्रिशिएट करने के लिए, ये हमें देखना पड़ेगा। एंड जीबीपी डॉलर में आते हैं, जीबीपी डॉलर में हमारा कल का अगर देखोगे एनालिसिस, यहाँ पे आपका सिक्स नवंबर का जो हाई है दैट बिकम्स द माइलस्टोन. उसके हाई के ऊपर हमें एक अच्छा खासा ट्रेंडेड मूव एक्सपेक्ट कर रहे थे एंड वही हुआ है, एक बड़ा सा कैंडल। लेकिन इतना बड़ा सा कैंडल के बाद फॉलो थ्रू देता है या पुल बैक आता है। जनरली इतना बड़ा कैंडल के बाद अनटिल अनलेस मींस मेजर एक स्टे कुछ कमेंट्स या कुछ इकोनॉमिक डेटा फॉलो करते हैं, हालांकि यहाँ पे इकोनॉमिक डेटा था कि यूएसए पे डेटा बहुत बढ़िया आया था, तो जनरली इतना follow through only in certain cases मिलते हैं, अदरवाइज एक पुल बैक आता है, सपोर्ट बनाते हैं, कंसोलिडेट करते हैं, उसके बाद फिर दोबारा आता है। सो, यहाँ पे एक हायर है, हायर लो बना रहा है। सो GBP dollar, euro dollar, GBP euro INR में हमें पुल बैक में बाइंग अपॉर्चुनिटीज ढूंढना है, that is GBP dollar. GBP INR में भी सिमिलरली हमारा ये सिक्स नवंबर का हाई जो था दैट बिकम्स वेरी क्रूशियल. उसके हाई के ऊपर हमें एक अच्छा खासा मोमेंटम देख सकते थे एंड वही हो रहा है। अभी फर्दर स्ट्रीट क्या ओपनिंग से बाइंग में जाएगा, दैट इज द क्वेश्चंस.
जनरली जाते नहीं, जनरली पुल बैक आते हैं फिर ऊपर जाते हैं। यही है हायर हाई हायर लो का कमाल। सो इसीलिए हमें एक पुल बैक का इंतजार करना है बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूँढने के लिए। Euro dollar similarly similarly basically क्या था, कल के एनालिसिस में हमने बोला भी था, अगर DOLLARINDEX इसका लो को तोड़ता है तो जीबीपी डॉलर ये 6 अक्टूबर का हाई को तोड़ेगा, यूरो डॉलर 6 अक्टूबर का हाई को तोड़ेगा, एंड सिमिलर वे में एक ही साथ में मैं अगर करेक्ट हूँगा तो ऑल मीन्स मीन्स एस्पेक्ट पे ऑल करेंसी पेयर्स में GBP dollar, GBP INR, euro dollar, euro INR, हर जगह पे मैं करेक्ट, मेरा एनालिसिस करेक्ट जाएगा। अगर नहीं जाएगा तो एक ही साथ में बैठे रहेंगे। तो वही हुआ है यूरो डॉलर पे, ये जो 6 अक्टूबर का हाई था उसके हाई के ऊपर एक ट्रिमेंडस मूवमेंट अप मूव दिया था। यहाँ पे आप देखोगे मीन्स एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल, तो यहाँ पे एक इमीडिएटली एक रेजिस्टेंस जोन है, वो है आपका 1.0940। तो इसके यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेने का प्रयास कर सकते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना है, पुल बैक पे बाइंग अपॉर्चुनिटीज द बेस्ट, क्योंकि यहाँ से फॉलो थ्रू कंटिन्यू करेगा या फिर दोबारा सेलर्स will get activated, वो हमें देखना है। यहाँ पे अगर सेलर्स कहाँ कहाँ आएँगे, पहले ये 1.09, 1.0950 के इस एरिया पे सेलर्स आ सकते हैं, आने का एक प्रोबेबिलिटी है। यूरो आईएनआर सिमिलरली ये जो सिक्स अक्टूबर आपका seventh, six November, seventh November and ninth November का जो हाई है उसको सिंगल शॉट में क्लियर कर दिया। अभी higher high higher low, what next, what next में इमीडिएटली बाई करने से हमें एक स्टॉप लॉस जो होगा काफी बड़ा हो जाएगा, इसलिए पुल बैक में बाइंग बहुत जरूरी है। यहाँ पे आपका डॉलर येन, डॉलर येन, डॉलर येन ये आपका ये जो एरिया था आपका, इसमें रेजिस्टेंस लेगा या क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाएगा, that was the million dollar question. अगर रेजिस्टेंस नहीं लेता है और वो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करते हैं, इन सच केस 153, 154, 154 50 से 155 के टारगेट हो सकता था, लेकिन यहाँ पे कल के ये डॉलर पिट जाने के बाद डॉलर येन में भी एक अच्छा खासा सेल है। अभी क्या है, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट है, इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट के बाद ये ऊपर जाता है या ट्रेंड लाइन सपोर्ट को ब्रेक करता है, ये हमें देखना पड़ेगा। जेपीवाई आईएनआर, जेपीवाई आईएनआर में आप अगर देखोगे यहाँ पे एक मीन्स एक अच्छा खासा बाउंस बैक किया, because of that what next, अभी भी ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस बाकी है। इस ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ बाई मीन्स क्लोज देना चाहिए, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देना चाहिए, तब जाके हम बाइंग के लिए कुछ सोच सकते हैं। डॉलर कैंडी 1.37, ये देखिए यहाँ से फिर दोबारा एक शार्प सेल ऑफ आया टुवर्ड्स, अभी आने वाला है 1.3650 के आसपास एक सपोर्ट होना है। इस लेवल पे क्या सपोर्ट लेगा या इस लेवल को तोड़ के नीचे की तरफ जाएगा, नीचे की तरफ जाएगा तो 1.3570 के आसपास जा सकते हैं। ऑसी डॉलर, ऑसी डॉलर में ये आप फिर दोबारा upper end of the zone पे आके खड़ा हुआ है। अभी यहाँ पे इमीडिएटली एक 200 पीरियड मूविंग एवरेज है जो है आपका 0.6570 पे है। सो हमें यहाँ पे लॉन्ग के लिए थोड़ा सा केयरफुल होना चाहिए। सीएनएच, सीएनएच में अच्छा खासा एप्रिसिएशन देखा गया, ये जो सपोर्ट लेवल था उसके लो के नीचे बैठा हुआ है। सो अभी यहाँ पे ज्यादा कुछ मीन्स तोड़ फोड़ सी एन एच एप्रिसिएशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे ये जो ब्रेकडाउन हुआ not because of the Chinese economy but because of the US CPI inflation वाला जो फिगर है, फियर है उसके कारण। सो, यहाँ पे हमें ज्यादा कुछ एक्सपेक्टेशंस है नहीं। अभी Brent crude, Brent crude future जो है 83.30 अभी है। ये जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल है कल का एनालिसिस आप देखोगे यहाँ पे 84, 84.20 का एक एक्सपेक्टेशंस था, इसको अगर तोड़ता तो हमारा ये रेजिस्टेंस होता था 87 के आसपास। तो कल यहीं पे एक नेगेटिव कैंडल बना के अभी नीचे जाने के लिए आ रहा है। यहाँ पे अगर आरएसआई को देखोगे, अभी एक आरएसआई फर्स्ट टाइम 40 पे रेजिस्टेंस लेने के लिए तैयार हो रहा है। यानी आज का कैंडल अगर, आज का नेगेटिव कैंडल अगर कल के जो बुल कैंडल है उसके लो के नीचे क्लोज देता है तो ये एक अच्छा खासा सेलिंग टेरिटरी में घुस जाएगा as far as the short term calculations are concerned, that means the daily analysis is concerned. उसके बाद हम आते हैं यूएस 10 ईयर ट्रेजरी ऑलरेडी हमने डिस्कस कर दिया। अभी US 2 year treasury, US 2 year treasury जो है यहाँ पे आपका अभी है five point, four point eight four, ये दोबारा ये जो डबल बटम के वहीं पे आके रुका हुआ है। अभी भी फेड ने ओपनली बोला नहीं कि हम आगे तैयार है कट करने के लिए, सो उनका मुंह से आने दीजिए, उसके बाद एक धड़ाम धड़ाम करके नीचे की तरफ एक फॉलो थ्रू आ सकता है, मिस सेल ऑफ आ सकता है, कंटिन्यूएशन। अभी देखना है इसके लो के नीचे क्या कंटिन्यूएशन, कंटिन्यूएशन आता है स्ट्रॉन्ग कैंडल्स के साथ या यहाँ पे कंसोलिडेट करता है। अगर कंसोलिडेट करता है यानी market participants are wait and watch, doing the wait and watch strategy. So ये करेंसी प्री मार्केट एनालिसिस अभी के लिए इतना ही। जस्ट मैं डॉलर रुपये का एक स्पेशल वीडियो लेके आ रहा हूं जिसमें just gap up gap down में क्या करना चाहिए उसके ऊपर। सो ये आज का प्री मार्केट एनालिसिस अभी के लिए आशा करते हैं प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा। एक सौ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए among your friends. Thank you and bye bye.